प्रसिद्ध लेखिका तसलीमा नसरीन को भारत में रहने के लिए आवश्यक रेजिडेंसी परमिट का नवीकरण कर दिया गया है, जो बांग्लादेश के कट्टरपंथियों के लिए एक तगड़ा झटका साबित हो सकता है। नसरीन, जो अपने उपन्यास लज्जा के बाद बांग्लादेश से निर्वासित कर दी गई थी, पिछले 20 सालों से भारत में रह रही हैं, लेकिन उन्हें अब तक भारतीय नागरिकता नहीं मिल सकी है। गृह मंत्रालय ने तसलीमा के रेजिडेंसी परमिट का नवीकरण कर कट्टरपंथियों के सामने ये स्पष्ट कर दिया है कि भारत में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का सम्मान है और ऐसे लेखक जिन्हें अपने देश में उत्पीड़न झेलना पड़ा हो, उन्हें यहाँ शरण और सुरक्षा मिलेगी। तसलीमा नसरीन ने अपने लेखन में धार्मिक कट्टरता और अल्पसंख्यकों के उत्पीड़न की कड़ी आलोचना की है, जिससे बांग्लादेश में कई कट्टरपंथी समूह उनकी मुखालफत में खड़े हो गए हैं। हालांकि तसलीमा नसरीन सिर्फ इस्लाम की ही नहीं बल्कि सभी धर्मों की कट्टरता की आलोचक रही हैं। उन्होंने भारतीय समाज में मौजूद जाति व्यवस्था पर तीखे सवाल उठाए हैं। उनके लेखों और कॉलमों में मनुस्मृति और जातिगत भेदभाव पर उनकी कड़ी आलोचना झलकती है। उनके विचारों से कई लोगों को असहमति हो सकती है, लेकिन उनके लेखन को पूरी तरह से खारिज करना एक संकीर्ण मानसिकता को दर्शाता है। तसलीमा ने पहले ही अपने लेखों में ये कहा था कि धर्म और जाति व्यवस्था हमारे समाज में जब तक मौजूद है तब तक महिलाओं, दलितों और आदिवासियों को न्याय नहीं मिलेगा। उनका मानना है कि शरणार्थी समस्या का मूल कारण धार्मिक कट्टरता और जातिवादी सोच है और इससे समाज का बड़ा हिस्सा विस्थापित होता है। भारत में मीडिया अक्सर उनकी इस्लाम विरोधी टिप्पणियों को ही प्रमुखता से दिखाता है, लेकिन उनकी समग्र आलोचना और जातिवाद पर उनके विचारों को नजरअंदाज करता है। बांग्लादेश की वर्तमान स्थिति को देखते हुए तसलीमा का रेजिडेंसी परमिट रिन्यू किया जाना एक और महत्वपूर्ण कूटनीतिक कदम है। इससे पहले भारत ने बांग्लादेश की पूर्व प्रधानमंत्री शेख हसीना के प्रत्यर्पण की मांग को भी खारिज कर दिया था। भारत ने साफ कहा था कि हसीना सुरक्षा कारणों से भारत में हैं और यहीं रहेंगी। ये फैसला भी बांग्लादेश के कट्टरपंथियों के लिए एक झटका साबित हुआ था। अब तसलीमा नसरीन को लेकर भारत के इस कदम से ये स्पष्ट हो गया है कि भारत कट्टरपंथ के दबाव में नहीं आएगा। गृह मंत्रालय के इस निर्णय के बाद ये स्पष्ट है कि भारत अपनी सीमाओं में उन विचारकों और लेखकों को संरक्षण देता रहेगा जो स्वतंत्रता और समानता के पक्षधर हैं, चाहे उनके विचार विवादास्पद ही क्यों ना हो। तसलीमा नसरीन को भारत में रहने की अनुमति का नवीकरण कट्टरपंथियों पर भारत का कड़ा संदेश था और अब तसलीमा नसरीन के रेजिडेंसी परमिट को रिन्यू करने से ये संकेत और भी स्पष्ट हो गया है कि भारत कट्टरपंथियों के खिलाफ अपने रुख पर कायम रहेगा। आप देख रहे हैं ansuni awaaz और ये रिपोर्ट लिखी है हमारे संपादक रूपेश कुमार जी ने, कैमरे पर हैं संदीप रावल।